फिल्मेकर इम्तियाज अली का वेंचर जब वी मैट एक रॉकिंग हिट था जिसमें शाहिद और करीना के फैन्स इन दोनों फॉर्मर लवर्स की केमिस्ट्री एक बार फिर एंजॉई कर सकते थे पर क्या आप जानते हैं कि शाहिद इस फिल्म का फिर्स चॉइस नहीं थे कहा जाता है कि ये फिल्म पहले बॉबी दियोल को ओफर की गई थी तब इस फिल्म का नाम था गीत मगर प्रोडॉक्शन हाउस को ये प्रोजेक काफी एक्सपेंसिव लगा और ऐसे ही छे महीने बीट गए फिर अचानक एक दिन ये फिल्म नए नाम और नए मेल लीट के साथ अनाउंस हुई उन्हें बाद में पता चला कि करीना ने खुद इंसिस किया कि इस फिल्म में शाहिद को उनके साथ पैर किया जाए तो बॉबी के हाथ से ये फिल्म चली गई बॉबी को आज भी इस फिल्म को लेकर अफसोस है क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर वो जब भी मेट का हिस्सा होती तो उनका कारियोग्राफ यकीनन काफी अलग होता है ना तो उनका काफी अलग होता है